अब बात इर्फान की सुपरफास्ट सुनवाई बात विधाय की पर आई क्योंकि इर्फान सुलंकी का फास्ट ट्रेक कोट में ट्राइल शुरू हो गया है आज इर्फान सुलंकी को महाराज गंज जेल से कान पूर लाए गया लेकिन अबने छे महीने इर्फान के लिए बहुत अहम है क्योंकि इर्फान को सदा हुई तुनकी विधाय की जा सकते। इर्फान पर सूपर फास्ट सुनवाई बात विधाय की पराई। शायराना अंदाज में बोले इर्फान बड़े दिन बाद दिखी चेहरे पर मुस्कान। पिछले तीन महीने से जेल में बंद सपा विधायक इर्फान सुलंकी के लिए आने वारे छै महीने निरनायक होने वाले हैं। क्योंकि इर्फान पर दर्ज मुकदमों का फैसला अब फास्ट रैक कोट में शुरू हो चुका है। शुकरवार को इर्फान सुलंकी को महराज गंज की जेल से कानफुर की फास्ट रैक कोट लाया गया। जहां उन्हें फर्जी आधार कार्ट के मामले में पेश किया गया था। जिसकी अगली सुनवाई अब चार मार्च को होगी। लेकिन जब जेल से इर्फान बाहर आए तो एकदम अलग अंदाज में थी। क्योंकि इर्फान सुनंकी ना सिर्फ मुश्कुरा रहे थे बलकि शायराना अंदाज में जवाब दे रहे थे। आपको बता दे कि कानफूर में एक महिला के प्लॉट पर कबजा और उसके घर को आग लगाने के मामले में इर्फान पर आरोप तैय होने हैं। क्योंकि इसी केस के बाद से इर्फान के मुश्किले बढ़ी हुई है।